और जैसे ही Honorable High Court ने क्वैश किया इन्दी मीनवाइल पुलिस ने CGM सुल्तानपुर साहिब के हाँ वो चार्शीट फाइल कर दिया था तो पुलिस का टार्गेट ये था कि वो संग्यान ले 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 और वो एक तरह से और इंफ्रिक्श्योस हो जाए पुलिस ने चार्शीट उनके खिलाफ भेज़ दी और आनन फानन में और जो है वो CGM सुल्तानपुर के हाँ फिर हम लोगों ने Honorable High Court का ओर लगाया और जो हमारी तरफ से जो तरक रखा गया उसमें हम लोग की तरफ से ये कहा गया कि भले ही हम FIR क्वेशिंग में गये थे माननी उचनेयले लेकिन जो Honorable High Court का ओर्डर है उसमें Honorable High Court ने इस बात का Judicial Notice लिया है कि All the Consequent Proceedings are here by क्वेश्ट यानि FIR दर्ज होने के बाद जितनी भी NBW 82 या चार्शीट जो भी पुलिस ने फाइल किया है अगेंस वन अफ दी इस बात से संतुष्ट होते वे सुल्तानपूर में CGM साहिब ने उस order को जो है अनुपालन किया और जो है पूरी की पूरी प्रोसीडिंग फॉर वन अफ दी एप्लिकेंट वो एक तरह से अबेट कर दिया अब जैलीज जो है इस नो मोर एक्यूज इन दिस दिन को कि वह एक हो एक व complexity prescribe तब तकाल जो है प्रोसीड़